हेलो फ्रेंड्स, तो कैसे हो आप सब? I hope सब अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स स्वागत है आपका आज की वीडियो में। तो आज की जो वीडियो रहेगी ये रहेगी हिमाचल सरकार की तरफ से। इसमें आपके लिए बिग न्यूज़ रहेगी कि प्रदेश में महंगा होगा वाहन पंजीकरण। मतलब आपके पास जो गाड़ी मोटरसाइकिल कुछ भी रहेगा वो अभी महंगे होने वाले हैं। क्या अभी जो ओल्ड हैं उन उन पर भी ये टैक्स लगेगा, जो सिर्फ आप जो न्यू बाइक जहाँ कार बाय करोगे सिर्फ उस पर ये टैक्स लगेगा। ये सब कुछ हम वीडियो में डिस्कस करेंगे, क्योंकि ये ऐसे टॉपिक होते हैं जिसको कोई कवर नहीं करता है, पर ये आपके लिए बहुत ज़रूरी होते हैं, क्योंकि हर कोई बाइक लेता है, कार लेता है, तो उनको फुल नॉलेज होनी चाहिए कि उन पर हमारी गवर्नमेंट कितना टैक्स लगा रही है। तो हिमाचल सरकार ने एक और टैक्स इंक्लूड किया है, तो उसकी पूरी इन्फॉर्मेशन मैं वीडियो में बताऊंगा। सभी ने वीडियो को ध्यान से देखना, किसी ने वीडियो को स्किप नहीं करता है करना है। तो चलिए चलते हैं इन्फॉर्मेशन पे। तो फ्रेंड्स इसमें आप देख सकते हैं, इसमें बताया गया है प्रदेश में महंगा होगा वाहन पंजीकरण, ग्रीन टैक्स लगेगा, सॉफ्टवेयर में खामी दूर, आपत्तियां सुझाव मांगे। तो नीचे डिटेल में बताया गया है क्या इसका प्रोसीजर है पूरा। हिमाचल प्रदेश में अब सभी प्रकार के नए व पुराने वाहनों का पंजीकरण करवाना महंगा हो गया है। पहली बात मैं आपको क्लियर कर दूं, नए व पुराने दोनों का। अब कोई बंदा बोलेगा ना कि मेरे पास तो पुराना पड़ा हुआ है, मतलब आप उसको जब रिन्यू कराओगे तो उस पर भी आपको टैक्स देना पड़ेगा। उसके बाद नेक्स्ट बताया गया है वाहन वाहनों पर अब ग्रीन शुल्क देना होगा। इसके लेकर सॉफ्टवेयर में आ रही दिक्कतों को अब दूर कर दिया गया है। वर्ष या 2023 में ये शुल्क लगाया गया था, लेकिन सॉफ्टवेयर में इसे वसूलने में कुछ तकनीकी खामी आ रही थी। इसके चलते ग्रीन टैक्स की वसूली अभी तक नहीं हो पाई थी। परिवहन विभाग ने नया सॉफ्टवेयर बनाया है। नियम लागू करने के लिए पहले परिवहन विभाग ने इसको लेकर लोगों से सुझाव व आपत्तियाँ मांगी हैं। एक सप्ताह के भीतर लोग अपने सुझाव दे सकेंगे। वाहन के अनुसार 500 से 4000 रुपये तक का ग्रीन शुल्क वसूला जाएगा। मतलब 500 आपका मिनिमम होगा और मैक्सिमम 4000 टैक्स होगा। मतलब फॉर एग्जांपल अगर आप आपकी बाइक पचानवे हज़ार की है तो वो सीधा सीधा एक लाख की आपको पड़ेगी टैक्स लगा के। तो ये हो गई है टैक्स की बात। अब नेक्स्ट देखते हैं इसमें क्या बताया गया है। पंजीकरण फीस के साथ ही ये शुल्क भी देना होगा। नए वाहनों के पंजीकरण में कुल लागत पर अभी तक पंजीकरण शुल्क लगा लगता है। पुराने वाहनों के पंजीकरण के दौरान बीमा में दर्ज कीमत के अनुसार तीन फीसदी टैक्स लिया जाता है। सभी प्रकार के नए व पुराने वाहन मालिकों से पंजीकरण फीस के अलावा ग्रीन शुल्क भी लिया जाएगा। ग्रीन शुल्क से एकत्र होने वाले वाला धन पर्यावरण व सड़क सुरक्षा के कार्यों पर लगाया जाएगा। सरकार पहले ही इसका निर्णय ले चुकी है और अब आपत्तियां व सुझाव आने के बाद इस मामले को आगे बढ़ाया जाएगा। सात दिनों की आपत्तियां व सुझाव आने पर परिवहन विभाग इसकी समीक्षा करेगा और नए नियम को लागू करने के लिए आगे बढ़ेगा।
तो फ्रेंड्स ये थी टैक्स की डिटेल। अभी इस पर आपसे सुझाव मांगे हैं, आप चाहो तो सुझाव दे सकते हो। मतलब कहने की बात यह है कि अब हिमाचल गवर्नमेंट ने एक एक्स्ट्रा टैक्स ऐड कर दिया गया है जो 2023 में लागू किया गया था, पर सॉफ्टवेयर में प्रॉब्लम के कारण वो लागू नहीं हो पाया था, पर अब उसको लागू किया जाएगा। तो कहने की बात है कि जो वाहन और का, कार मतलब मोटरसाइकिल वगैरह हैं वो भी थोड़े महंगे हो जाएंगे, ज़्यादा तो नहीं पर थोड़े थोड़े आपको महंगे पड़ेंगे। तो ये था टॉपिक, मैंने सोचा इस पर एक वीडियो कवर करूँ क्योंकि ये टॉपिक भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, आपको नॉलेज होना चाहिए। तो I hope आपको इस वीडियो से थोड़ी इन्फॉर्मेशन मिली है फ्रेंड्स। तो सभी ने वीडियो को लाइक करना है, कमेंट करना है और चैनल को सब्सक्राइब करना है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।